नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम Asymptote यानी अनन्तस्पर्शी की परिभाषा पढ़ेंगे। अनन्तस्पर्शी की परिभाषा पे मुझसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा गया था। मुझसे पूछा गया कि अनन्तस्पर्शी की परिभाषा बताइए, तो मैंने बताया वह सरल रेखा जो वक्र को अनंत पे स्पर्श करे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे पूछा गया कि क्या अनंत परिभाषित होता है, तो मैंने कहा नहीं। तो उन्होंने कहा जब अनंत परिभाषित ही नहीं होता तो उसका हम परिभाषा में कैसे उपयोग ले सकते हैं। तो दोबारा सुनिए, मैंने कहा कि वह सरल रेखा जो वक्र को अनंत पे स्पर्श करे वक्र की अनन्तस्पर्शी कहलाती है। तो चूंकि अनंत परिभाषित नहीं होता तो इस वर्ड का यूज हम परिभाषा में काम में नहीं ले सकते, इसलिए सही डेफिनेशन, इनकरेक्ट डेफिनेशन क्या है वो देखते हैं। तो करेक्ट डेफिनेशन है वक्र पर स्थित किसी चर बिंदु, यानी ये जो कोई हमने एक बार एग्जाम्पल के तौर पे कोई कर्व ले लिया, इस पे कोई वेरिएबल पॉइंट पी से अगर मैं डिनोट करूं तो वक्र पर स्थित किसी चर बिंदु से किसी सरल रेखा की लंबवत दूरी शून्य की ओर प्रवृत्त हो तो वह सरल रेखा वक्र की अनन्तस्पर्शी कहलाती है। तो ये वक्र है कोई, इस पे कोई चर बिंदु ले लिया, मान लीजिए वक्र है y बराबर e की पावर माइनस एक्स का, इस पे मैंने कोई वेरिएबल पॉइंट लिया, इस पॉइंट से मैंने इस रेखा की दूरी निकाली यानी लंबवत दूरी निकाली और वो दूरी इतनी प्राप्त हुई। जैसे जैसे पॉइंट इस तरफ मूव करेगा वैसे वैसे इस लाइन और कर्व के जो बीच की डिस्टेंस है वो कम होती जाएगी और कम होती होती शून्य की ओर क्या होगी, प्रवृत्त होगी। और अगर ये दूरी शून्य की ओर प्रवृत्त है तो हम कहेंगे कि यह सरल रेखा इस वक्र की अनन्तस्पर्शी कहलाती है। तो दोबारा देखिए, वक्र पर स्थित किसी चर बिंदु, अगर मैं चर बिंदु P ले रहा हूं, से किसी सरल रेखा की लंबवत दूरी शून्य की ओर, तो लंबवत दूरी है वो शून्य की ओर यानी कम होती होती जीरो की ओर जा रही है, शून्य की ओर प्रवृत्त हो तो वह सरल रेखा वक्र की अनन्तस्पर्शी कहलाती है। तो वक्र अगर y बराबर e की पावर माइनस एक्स है, या ये कहें हम y बराबर e की पावर माइनस ए एक्स है जहां a positive है, तो उसकी अनन्तस्पर्शी होगी एक्स एक्स। तो एक्स एक्स है वो क्या होगी, एक एक्स एक्स एक सरल रेखा है, इस सरल रेखा और इस वक्र में रिलेशन देखें तो इस पे कोई वेरिएबल पॉइंट लेंगे तो वेरिएबल पॉइंट की सरल रेखा से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो शून्य की ओर प्रवृत्त हो रही है, इसलिए एक्स एक्स या ये कहें कि एक्स एक्स का समीकरण y इक्वल टू जीरो है, इस वक्र की अनन्तस्पर्शी कहलाती है।
If the perpendicular distance of a straight line from any variable point on the curve is tends to zero, then that straight line is said to be asymptote of the curve. तो टेंड्स टू जीरो का मतलब अब मैंने इन्फिनिटी वर्ड काम में नहीं लिया, अनंत शब्द है उसका उपयोग नहीं लिया। अब हम क्या कर रहे हैं, डिस्टेंस फॉर्मूला यानी डिस्टेंस यूज ले रहे हैं और डिस्टेंस क्या कर रहे हैं, मिनिमाइज कर रहे हैं, मिनिमम कर रहे हैं। और तो मिनिमम यानी जीरो की ओर जा रही है और जैसे जैसे ये डिस्टेंस जीरो की ओर जाएगी तो हम कहेंगे कि ये जो लाइन है वो इस वक्र की क्या है, अनन्तस्पर्शी है। तो अनन्तस्पर्शी हमेशा एक सरल रेखा होती है और वो सरल रेखा जो कि वक्र की किसी ब्रांच को अगर हम देखें तो उस ब्रांच और उस सरल रेखा के बीच की डिस्टेंस कम होती होती किसकी ओर जाती है, जीरो की ओर प्रवृत्त होती है, शून्य की ओर प्रवृत्त होती है। अनन्तस्पर्शियों के प्रकार, टाइप ऑफ एसिम्प्टोट्स। तो दो टाइप की एसिम्प्टोट्स होती हैं, पहली अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शियां और दूसरी तिर्यक अनन्तस्पर्शियां। यानी हम कहें कि पैरेलल टू एक्सेस एसिम्प्टोट्स होती हैं एक टाइप जिसको हम रेक्टेंगुलर एसिम्प्टोट्स भी बोलते हैं, और दूसरा टाइप होता है ऑब्लिक एसिम्प्टोट्स। तो ये दो टाइप होती हैं एसिम्प्टोट्स की। अब एसिम्प्टोट्स है यानी अनन्तस्पर्शी है, उसका समीकरण x और y में रेखिक होता है, लीनियर इक्वेशन होती है। तो अगर अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शियां हैं तो उसमें या तो वेरिएबल x होगा या वेरिएबल y होगा, लेकिन दोनों वेरिएबल कभी भी प्रेजेंट नहीं होंगे। जबकि तिर्यक अनन्तस्पर्शी है उसमें x और y, x तथा y दोनों प्रेजेंट होंगे। तो इनमें इतना ही अंतर है कि अगर अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शियां हैं तो उसमें या तो वेरिएबल x मिलेगा या y मिलेगा, और तिर्यक अनन्तस्पर्शी में x और y दोनों वेरिएबल मिलेंगे। ज्ञात करने का तरीका कैसे है, तो ज्ञात करने के लिए सबसे पहले x x के समांतर अनन्तस्पर्शी, तो x x के समांतर अनन्तस्पर्शी asymptote parallel to x axis. तो इसको ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे हम, x की उच्चतम घात का गुणांक, x की उच्चतम घात का गुणांक शून्य के बराबर करेंगे। और कंडीशन क्या होनी चाहिए, जो उच्चतम घात का गुणांक है वो अचर नहीं होना चाहिए। तो x की उच्चतम घात का गुणांक अगर हम जीरो के बराबर करेंगे तो वो जो इक्वेशन मिलेगी वो y variable में मिलेगी, और y variable मिलेगी लेकिन वो किसके समांतर होगी, x x के समांतर होगी।
फॉर एग्जाम्पल हमने मान लीजिए कोई इक्वेशन ली x y equals to four, ये कोई रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, आयतीय अतिपरवलय है, इसकी मुझे अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शियां ज्ञात करनी है। तो अगर x x के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करूंगा तो x की उच्चतम घात इस इक्वेशन में प्रेजेंट है एक, और इसका जो गुणांक, इसका जो कोफिशिएंट है वो y, तो अगर मैं y के बराबर जीरो कर दूंगा तो ये इस वक्र की अनन्तस्पर्शी होगी। इसमें हमें पता है कि y present है लेकिन x present नहीं है, तो इसका मतलब ये अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शी है। और y बराबर जीरो किसका समीकरण होता है, x x का समीकरण होता है, और x x हमेशा x x के समांतर होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इस प्रकार जो मेथड से अनन्तस्पर्शियां प्राप्त करते हैं वो x x के समांतर अनन्तस्पर्शियां होती हैं। अगर इस इक्वेशन में मैं थोड़ा सा चेंज कर दूं और मैं इस प्रकार लिख दूं कि x into y minus two plus four equals to zero, इस टाइप से मैंने इसको लिखा और इस वक्र की अनन्तस्पर्शी ज्ञात करनी है तो x की उच्चतम घात है एक, इसका गुणांक है y minus two. हमने देखा कि गुणांक अचर नहीं है, वेरिएबल प्रेजेंट है, तो इसका मतलब हम इसका अनन्तस्पर्शियां लिख सकते हैं। तो इसकी अनन्तस्पर्शी का समीकरण होगा y minus two equals to zero, या हम लिख सकते हैं कि y equals to to. तो y equals to to, ये अगर हम इसको हम डायग्राम से देखें तो ये है x x यानी y बराबर जीरो और y बराबर टू, ये लाइन है, ये वक्र की अनन्तस्पर्शी है जो कि x x के क्या है, समांतर है। तो x x के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करेंगे तो x की उच्चतम घात के गुणांक को किसके बराबर करेंगे, शून्य के बराबर करेंगे। कई बार क्या होता है कि x की उच्चतम घात का गुणांक अचर होता है। मान लीजिए इक्वेशन हमें दे दी कि x cube plus x square y plus five x minus four equal to zero, ये कोई एल्जेब्रिक इक्वेशन है, बीजीय समीकरण है। इसमें अगर x की उच्चतम घात देखें तो हमें मिलेगा x cube और इसका गुणांक क्या है, कांस्टेंट है, अचर है, तो इस वक्र की x x के समांतर कोई भी अनन्तस्पर्शी विद्यमान नहीं होगी। तो अगर x की उच्चतम घात का गुणांक अचर है तो x x के समांतर कोई अनन्तस्पर्शी विद्यमान नहीं है, और अगर x की उच्चतम घात का गुणांक में y variable present है तो उससे सोल्व करने पर जो इक्वेशन मिलेगी वो x x के समांतर अनन्तस्पर्शी होगी। इसी प्रकार अगर हमें y x के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करनी हो तो y की उच्चतम घात के गुणांक को शून्य के बराबर करेंगे। मान लीजिए हमारे पास कोई इक्वेशन है, ये इक्वेशन है, और हमें कोई कहे कि इसकी x x के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करो तो हम कहेंगे कि इसकी x x के समांतर अनन्तस्पर्शी विद्यमान नहीं है। Y x के पैरेलल Asymptotes ज्ञात करनी है, यानी y x के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करनी है, तो y की उच्चतम घात यानी y की घात एक, यहाँ पे और कहीं y का पद प्रेजेंट नहीं है तो y की मैक्सिमम पावर कितनी होगी, एक। इसका जो कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर को मैंने किसके बराबर किया, जीरो के बराबर किया, क्योंकि ये कांस्टेंट नहीं है, और अगर इसको जीरो के बराबर किया तो x बराबर कितना प्राप्त हो गया, जीरो। तो x बराबर जीरो, या मैं ये भी कह सकता हूं कि y x, तो y x है इस वक्र की वाई एक्स के समांतर अनन्तस्पर्शी होगी वाई एक्स या फिर ये कहो एक्स बराबर जीरो। तो अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करने का यह तरीका है। एक एग्जाम्पल और लेके समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास है y square equals to x plus two upon x minus two, और इसका मुझे क्या करना है, अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले मैं इसे सरल करता हूं। मैंने इसको लिखा x minus two into y square equals to x plus two, और सभी पदों को अगर मैं इधर लिया हूं तो मुझे मिलेगा x minus two into y square minus x minus two equals to zero. अब अगर मुझे x, x के समांतर अनन्तस्पर्शी ज्ञात करनी है, यानी asymptote parallel to x axis find करना है, तो मैं क्या करूंगा, x की उच्चतम घात के गुणांक को शून्य के बराबर करूंगा यदि उसका कोफिशिएंट है वो कांस्टेंट नहीं है, अचर नहीं है तो। तो यहाँ पे x की घात एक, इसका गुणांक वाई स्क्वायर, यहाँ पे x का गुणांक एक, इसका गुणांक माइनस एक, तो x के पद दो जगह हैं, उनसे अगर मैं गुणांक देखूंगा तो यहाँ से x का गुणांक मिला मुझे वाई स्क्वायर, यहाँ से x का गुणांक मिला मुझे माइनस एक। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, पहले कॉमन लेके वाई स्क्वायर माइनस एक इंटू एक्स, एक साथ भी देख सकते हैं वरना अलग अलग लेके भी देख सकते हैं। तो मैंने x की उच्चतम घात यानी ए का गुणांक देखा तो वाई स्क्वायर माइनस वन, तो वाई स्क्वायर माइनस वन को मैंने जीरो के बराबर किया, इससे मुझे मिलेगा वाई स्क्वायर बराबर वन और सोल्व करने पर y equals to plus minus one. तो मुझे दो अनन्तस्पर्शियाँ मिल गई, एक y equals to one, एक y equals to minus one. यानी अगर मैं इसे कहूँ कि ये y equals to one है और ये y equals to minus one है, तो ये दो Asymptotes मुझे x x के पैरेलल मिल गई इस इक्वेशन के लिए, इस बीजीय समीकरण के लिए। तो ये तो x x के समांतर अनन्तस्पर्शियाँ ज्ञात की। अगर y x के समांतर अनन्तस्पर्शियाँ ज्ञात करनी है तो y की उच्चतम घात, तो y की जो मैक्सिमम पावर है टू, इसका कोफिशिएंट है x minus two, इसको अगर मैं जीरो के बराबर करूंगा तो x minus two equals to zero, या कहें कि x equals to to. तो ये जो Asymptote है वो पैरेलल टू वाई एक्सिस है। तो हमने क्या किया, देखा कि किस प्रकार अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शियां ज्ञात कर सकते हैं जब दिया गया समीकरण कैसा हो, बीजीय समीकरण हो। दूसरी टाइप Asymptotes की कौन सी है, वो है तिर्यक अनन्तस्पर्शियां, ऑब्लिक Asymptotes. तो वो Asymptotes यानी वो अनन्तस्पर्शियां जिसमें हम कहें कि दोनों वेरिएबल प्रेजेंट हों, और डेफिनेशन के तौर पे कहें कि तो वो अनन्तस्पर्शियां जो कि एक्स एक्स के समांतर भी ना हो और वाई एक्स के समांतर भी ना हो, तो ऐसी अनन्तस्पर्शियां कैसी कहलाती हैं, तिर्यक अनन्तस्पर्शियां ऑब्लिक Asymptotes कहलाती हैं। तो ऑब्लिक Asymptotes याद करने का मेथड अभी हम देखेंगे।
तिर्यक अनन्तस्पर्शियाँ ज्ञात करने की क्रियाविधि, working method for finding oblique asymptotes. तो क्या मेथड है उसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। ये हमारे पास कोई बीजीय समीकरण है। ये जो मेथड बता रहा हूँ वो ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन या एक्सपोनेंशियल इक्वेशन है उनमें लागू नहीं होता, इसलिए बीजीय समीकरण के लिए ये मेथड है। तो एक एग्जाम्पल लिया जो कि एक्स वाई में समीकरण है। सबसे पहले हम देखेंगे कि उच्चतम घात कितनी है। यहाँ पे उच्चतम घात में हम x और y दोनों की पावर ऐड करके देखते हैं। तो यहाँ पे पावर थ्री, यहाँ पे भी इस टर्म में पावर थ्री, थ्री पावर थ्री, ये दो घात के पद हैं पावर टू, दोनों के अगर पावर ऐड करेंगे तो टू, यहाँ पे एक घात का पद और ये कांस्टेंट टर्म। तो इस प्रकार हमने देखा कि ये जो वक्र का समीकरण है वो अधिकतम तीन घात के वक्र का समीकरण है। तो वर्किंग मेथड क्या कहता है स्टेप फर्स्ट में, सबसे पहले फाई एन एम ज्ञात करना है। तो फाई एन एम कैसे ज्ञात करते हैं? फाई एन का मतलब जो वक्र के समीकरण में उच्चतम घात है, मैक्सिमम पावर है, वो देखेंगे। तो इस इक्वेशन में मैक्सिमम पावर है वो थ्री है। ये पावर हमेशा x और y दोनों को ऐड करके देखते हैं, तो यहाँ पे y की पावर जीरो, x की पावर थ्री। तो इस पूरी इक्वेशन में मैक्सिमम पावर थ्री है। तो सबसे पहले अगर ये इक्वेशन दे रखी है तो फाइव थ्री एम ज्ञात करेंगे। अगर चार घात का पद दिया होता तो हम सबसे पहले फाइव फोर एम ज्ञात करते। तो यहाँ पे तीन घात का पद है तो फाइव थ्री एम ज्ञात करेंगे। फाइव थ्री एम यानी फाइव एन एम, एन यानी उच्चतम घात, तो यहाँ पे इस इक्वेशन में थ्री है तो फाइव थ्री एम ज्ञात करेंगे। फाइव थ्री एम ज्ञात करने का मेथड क्या है, जितने भी तीन घात के पद हैं, सिर्फ तीन घात के पद, उससे कम घात के पद नहीं लेंगे। तो तीन घात के पद यहाँ पे सिर्फ कितने हैं, ये चार पद तीन घात के हैं। तो जितने भी तीन घात के पद हैं उसमें x को वन से और y को m से रिप्लेस करना है। तो आप इसको इस प्रकार याद रख सकते हैं कि y बराबर एम एक्स, जैसे ही मैं इसमें x बराबर वन पुट करूंगा y की वैल्यू मुझे m मिल जाएगी। तो मुझे x बराबर वन और y बराबर m put करना है तो मुझे फाइव थ्री एम मिलेगा। तो यहाँ पे तीन घात के पदों में मैंने x की वैल्यू वन पुट की तो मुझे मिलेगा टू। यहाँ पे मैंने x की वैल्यू वन, y की वैल्यू m put की तो माइनस एम, x की वैल्यू वन पुट की, y की वैल्यू m put की तो माइनस टू एम स्क्वायर, और लास्ट पद से मुझे मिलेगा एम क्यूब। तो सबसे पहली स्टेप है फाइव एन एम ज्ञात करना। तो यहाँ पे तीन घात का पद है अधिकतम, तो फाइव थ्री एम ज्ञात किया, उसके लिए x बराबर वन और y बराबर m put किया। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, फाइव थ्री एम को जीरो के बराबर करना है, यानी हम जो भी फाइव एन एम ज्ञात करेंगे तो उसमें फाइव एन एम को जीरो के बराबर सोल्व करके m की वैल्यू ज्ञात करेंगे।
तो अगर ये m में तीन घात का समीकरण है, क्योंकि m की मैक्सिमम पावर थ्री है तो m में तीन घात का समीकरण है तो m के हमें तीन मान मिलेंगे। तो फाइव थ्री में अगर जीरो करेंगे तो m की थ्री वैल्यू मिलेंगी। तो मे बी पॉसिबल तीनों वैल्यू अलग अलग हों, m one, m two, m three हो। मे बी पॉसिबल दो इक्वल हो, उनमें से एम वन और एम टू मान लीजिए इक्वल हैं और एम थ्री अलग से और वैल्यू मिल गई, और मे बी पॉसिबल तीनों वैल्यू इक्वल है। तो जब भी हम फाइव एन एम को जीरो के बराबर करेंगे तो एम की वैल्यू मिलेंगी, वो डिफरेंट भी हो सकती हैं और इक्वल भी हो सकती हैं। तो अगर वैल्यू डिफरेंट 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 है तो उसके लिए सी की वैल्यू अलग से ज्ञात करेंगे, और अगर वैल्यू सेम है तो उसके लिए सी ज्ञात करने का अलग से फॉर्मूला होता है। सी क्या है यहाँ पे, जब भी हम कोई Asymptotes मानते हैं यानी अनन्तस्पर्शी मानते हैं तो उसका समीकरण मानते हैं y बराबर एम एक्स प्लस सी। और अगर हमारे पास तीन घात का समीकरण और m के हमें तीन वैल्यू मिल गई तो इसका मतलब उस वक्र की अधिकतम तीन अनन्तस्पर्शियां मिल सकती हैं, मैक्सिमम तीन। मैक्सिमम तीन क्यों? क्योंकि हो सकता है कि उनमें कुछ अनन्तस्पर्शियां काल्पनिक हों यानी प्रेजेंट नहीं हो, तो अगर वो काल्पनिक अनन्तस्पर्शियां प्रेजेंट हैं तो उनको हम काउंट नहीं करेंगे। अगर सभी अनन्तस्पर्शियां विद्यमान हैं और वास्तविक हैं तो हम कह सकते हैं कि तीनों अनन्तस्पर्शियां विद्यमान होंगी या फिर तीन से कम भी हो सकती हैं। तो m की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट रखेंगे तो यहाँ पे एक बार m1 रखेंगे, एक बार m2 और एक बार m3, अगर तीनों अलग अलग हैं। लेकिन अगर दो वैल्यू इक्वल है या थ्री वैल्यू इक्वल है तो फिर हम कहेंगे कि इसमें भी दो अनन्तस्पर्शियां पैरेलल हो सकती हैं। तो मैंने पहले ही बताया कि अक्षों के समांतर अनन्तस्पर्शियां यानी या तो एक्स एक्स के समांतर होंगी या वाई एक्स के समांतर अनन्तस्पर्शियां होंगी। लेकिन इसमें तिर्यक अनन्तस्पर्शी, अगर कोई अनन्तस्पर्शी इस प्रकार प्राप्त हुई है और m की दो वैल्यू इक्वल मिल गई तो एक अनन्तस्पर्शी और भी प्राप्त होगी इसके पैरेलल, तीन वैल्यू इक्वल मिल गई तो तीन अनन्तस्पर्शियां एक दूसरे के समांतर प्राप्त होंगी। तो ये अक्षों के समांतर तो नहीं है लेकिन आपस में क्या है, समांतर है। तो अगर m की तीनों मान अलग अलग हैं तो समांतर अनन्तस्पर्शियां विद्यमान नहीं होंगी, यानी हम कहेंगे कि जो तिर्यक अनन्तस्पर्शियां हैं वो एक दूसरे के समांतर नहीं होंगी। और उसके लिए c का जो फॉर्मूला होता है वो होता है c बराबर minus five n minus one m upon five n dash m. कहने का मतलब है जो उच्चतम घात है उससे फाइव एन एम ज्ञात किया था उसका अवकलन करेंगे m के सापेक्ष और उच्चतम से एकम घात वाले पदों में ज्ञात करके उसको यहाँ पे रखेंगे, माइनस लगाएंगे, उसको सोल्व करने पर हमें c प्राप्त होगा। तो अगर तीन घात उच्चतम है तो हम इसके लिए फॉर्मूला हो गया माइनस फाइव टू एम, क्योंकि एम एन की वैल्यू थ्री है तो थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, तो five two m upon five three dash m. तो फाइव थ्री डैश एम यानी जो तीन घात के पद हमने फाइव थ्री एम ज्ञात किया था इसका एम के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो फाइव थ्री डैश एम प्राप्त हो जाएगा। फाइव टू एम कैसे ज्ञात करेंगे एक बार थोड़ा सा लिख देते हैं। तो फाइव टू एम, तो यहाँ पे दो घात के पद देखेंगे, ये दो घात का पद है, ये दो घात का पद है और ये बाकी उससे कम घात के पद है, तो फाइव टू एम इनसे मिलेगा। अगर दो घात के पद नहीं होते तो फाइव टू एम की वैल्यू हो जाती जीरो। तो अगर यहाँ पे फाइव टू एम क्योंकि दो घात के पद हैं तो मिल रहा है, वरना फाइव टू एम की वैल्यू जीरो होती है। तो यहाँ से अगर फाइव टू एम ज्ञात करेंगे तो x की वैल्यू वन पुट करेंगे तो माइनस फोर, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू एम पुट करेंगे तो प्लस एट एम, ये फाइव टू एम मिल गया। और फाइव थ्री डैश एम ज्ञात करेंगे तो इसका अगर मैं एम के सापेक्ष अवकलन करूं तो ये जीरो, ये minus one, minus four m plus three m square. तो अगर एम की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट मिली है तो सी की वैल्यू यहाँ पे एम, इसको सोल्व करके एम की डिफरेंट वैल्यू रखेंगे तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग सी की डिफरेंट वैल्यू मिलेंगी। तो अगर पहली वैल्यू एम वन है तो उसको कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू मिल जाएगी सी वन, दूसरी वैल्यू अगर एम टू है तो सी टू, और यहाँ पे तीसरी वैल्यू तो सी थ्री। तो यानी एम आई के कॉरस्पॉन्डिंग सी आई हमें मिल जाएगा इस फॉर्मूले से। ये फॉर्मूला तभी अप्लाई करेंगे जब एम की वैल्यू अकेली एक प्राप्त हुई, उसके अलावा उसकी जैसी कोई दूसरी वैल्यू नहीं है। जैसे मान लीजिए हमने कोई इक्वेशन सॉल्व की और m की वैल्यू प्राप्त हुई वन टू थ्री, तो ये तीनों डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू हैं, तो हम c का फॉर्मूला इसी प्रकार ज्ञात करेंगे और m की वैल्यू एक बार वन रखेंगे, एक बार टू रखेंगे, एक बार थ्री पुट करेंगे तो उसके corresponding C one C two C three में प्राप्त हो जाएंगे। लेकिन अगर m की दो वैल्यू इक्वल हैं तो फिर ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं करेंगे, तो उसके लिए दूसरा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो वो फॉर्मूला क्या है, तो वो फॉर्मूला है c square upon factorial two phi n double dash m plus c upon factorial one लिख सकते हो, या फैक्टोरियल वन की वैल्यू वन होती है तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है, phi n minus one dash m और plus phi n minus two m equals to zero. ये जो फॉर्मूला है वो c की दो इक्वल वैल्यू के लिए, क्योंकि c में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो c की दो वैल्यू मिलेंगी, तो m की दो वैल्यू, मान लो हमें m की वैल्यू मिली वन, वन और टू, तो जो अलग से सिर्फ अकेली वैल्यू है उसको तो हम इस फॉर्मूले से ज्ञात करेंगे और जो इक्वल वैल्यू है उसको इस फॉर्मूले में पुट करके हम सोल्व करेंगे। तो ये फॉर्मूला हमें याद रखना है। नेक्स्ट लेक्चर्स यानी आगे के लेक्चर्स जो भी होंगे उनमें हम एग्जाम्पल से समझेंगे कि किस प्रकार इसके अनन्तस्पर्शी हम ज्ञात करेंगे और किस प्रकार ये फॉर्मूले में याद रखने हैं या किस टाइप से हमें इनको अप्लाई करना है।